हेलो बच्चों, आज हम करेंगे कक्षा तीन की किताब meri dilli का पाठ नंबर अट्ठारह, जिसका नाम है hamari sarkar aur prashasan। प्रशासन का मतलब होता है कि हमारे आसपास के काम किस प्रकार होते रहते हैं और चलते हैं। शुरू करते हैं पाठ को पढ़ना। एक दिन आप सवेरे उठते हो और देखते हो कि आपके घर के सामने की सड़क नई बन गई है। घर के पास का मैदान एक सुंदर बाग में बदल गया है। यह सब कौन करता है? हैरानी की बात है ना कि इतने बड़े शहर का कामकाज कितनी अच्छी तरह हमेशा चलता रहता है। ये सारे कामकाज वह सरकार करवाती है जिसे हम सब मिलकर चुनते हैं। और बच्चों, आपको तो पता ही होगा, सरकार को चुनने के लिए हम लोग वोट डालते हैं। हमारे देश में जो लोग भी 18 साल से बड़े हैं वो वोट डालकर सरकार को चुनते हैं। दिल्ली एक राज्य है और दिल्ली राज्य की अपनी सरकार है। क्या आप जानना चाहते हो कि ये सरकार कैसे बनती है? पूरी दिल्ली को 70 इलाकों में बांटा गया है। हर इलाके के लोग चुनाव के समय अपना एक प्रतिनिधि चुनते हैं। प्रतिनिधि का मतलब होता है कि वो अपने इलाके से किसी एक व्यक्ति को चुनते हैं, ठीक उसी तरह जैसे तुम अपनी कक्षा का मॉनिटर चुनते हो। फिर दिल्ली में ये प्रतिनिधि अपना एक मुखिया चुन लेते हैं। वह मुखिया कहलाता है दिल्ली का मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री की सहायता करने के लिए छह मंत्री भी होते हैं। ये सभी मिलकर लोगों की सेवा करने के लिए काम करते हैं, क्योंकि लोगों ने ही तो इन्हें चुनकर अपना प्रतिनिधि बनाया है। हमने वोट दिया, हमने इन लोगों को चुना और हमने इन्हें इसलिए चुना ताकि ये लोगों की सेवा कर सकें। एक शहर में हमें बहुत सारी चीज़ों की आवश्यकता होती है, जैसे साफ पानी, बिजली, अच्छी सड़कें, पुल, बगीचे, अस्पताल, स्कूल आदि। इन सभी जगहों, सड़कों और नालियों आदि की सफाई करने के लिए भी बहुत लोगों की ज़रूरत होती है। सोचो, यदि ये सब ठीक तरह से काम ना करें तो क्या होगा? दिल्ली बहुत बड़ा शहर है, इसलिए यहाँ का कामकाज करने के लिए कुछ और संस्थाएं भी हैं। इन संस्थाओं के काम करने के इलाके बटे हुए हैं। इससे यह फ़ायदा होता है कि कामकाज ज़्यादा अच्छी तरह हो पाता है। आप खुद सोचो, यदि एक ही मॉनिटर को आपके स्कूल की हर कक्षा की जिम्मेदारी दे दी जाए तो क्या वह अपना काम ठीक तरह से कर पाएगा? जब हर कक्षा की जिम्मेदारी अलग-अलग मॉनिटरों में बांट दी जाती है, तब काम आसानी से और अच्छी तरह हो पाता है, क्योंकि तब एक मॉनिटर को केवल एक ही क्लास देखनी पड़ती है। इसीलिए दिल्ली का कामकाज करने के लिए भी कुछ अलग-अलग संस्थाएँ बनी हुई हैं। इनके नाम हैं दक्षिणी दिल्ली नगर निगम, पूर्वी दिल्ली नगर निगम, उत्तरी दिल्ली नगर निगम, नई दिल्ली नगर पालिका परिषद और दिल्ली छावनी बोर्ड। आपका स्कूल भी इनमें से ही किसी एक संस्था ने बनवाया होगा। ये संस्थाएँ ही सड़कों, गलियों आदि से कूड़ा उठवाने, पेड़ पौधे लगाने, डिस्पेंसरी और अस्पताल आदि चलाने का काम भी करती हैं। बच्चों, यहाँ देखिए कि ये संस्थाएँ जो हैं ये कई सारे काम करती हैं। ये स्कूल भी चलाती हैं, सड़कों गलियों की सफाइयाँ भी रखती हैं, पेड़ पौधे लगवाने का काम करते हैं, डिस्पेंसरी और अस्पताल भी चलाते हैं। दिल्ली में भारत के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री भी रहते हैं। आपको पता ही है कि नई दिल्ली भारत की राजधानी है, जो दिल्ली का एक हिस्सा है। इसलिए यहाँ पर संसद है। संसद पर हमारे चुने हुए नेता बैठते हैं। यहाँ भारत सरकार के दफ्तर भी हैं। दिल्ली में लोगों की सुरक्षा और सेवा करने के लिए delhi police भी है। दिल्ली में आप कहीं भी चले जाओ, आपको delhi police के सिपाही चौबीसों घंटे अपनी ड्यूटी पर तैनात खड़े हुए मिलेंगे। आपके स्कूल में तो हर रविवार को और त्योहारों पर छुट्टी हो जाती है, लेकिन delhi police कभी भी छुट्टी पर नहीं जाती। delhi police के हज़ारों जवान त्योहारों के दिन भी आपकी सुरक्षा में लगे रहते हैं। बच्चों देखिए, ये एक चित्र है, delhi police कैसे एक खोज अभियान चला रही है, सामान की जांच कर रही है। आपने delhi police की गाड़ी या वैन देखी होगी, उसमें बैठकर वे हर जगह की निगरानी करते हैं। उनके कारण ही हम अपने घरों में ताला लगाकर घूमने फिरने के लिए बेफिक्र होकर जाते हैं। सोचो, अगर पुलिस ना हो तो कितनी चोरियां बढ़ जाएंगी। दिल्ली में एक करोड़ से भी ज़्यादा लोग रहते हैं। एक से लेकर एक करोड़ तक की गिनती गिन सकते हो? आओ कोशिश करें। इसलिए कभी-कभी कोई एक्सीडेंट या चोरी की घटना हो जाती है। ऐसे में हमें सबसे पहले पुलिस की ही याद आती है, है ना? पुलिस को बुलाने के लिए आप कभी भी सौ नंबर पर फ़ोन कर सकते हो। इस नंबर पर फ़ोन करके जब कोई व्यक्ति अपनी परेशानी बताता है तो पुलिस तुरंत उसकी सहायता करने के लिए पहुंच जाती है। वैसे तो delhi police के सिपाही खाकी रंग की वर्दी पहनते हैं, लेकिन traffic का कामकाज देखने वाले delhi police के सिपाही सफ़ेद कमीज़ और नीली पैंट पहनते हैं। आपने अपने आसपास के चौराहों पर भी इन्हें सफ़ेद कमीज़ और नीली पैंट पहने हुए खड़ा हुआ देखा होगा। चाहे सर्दी हो, चाहे गर्मी या झमाझम बारिश, ये सिपाही हर समय अपना काम करते रहते हैं।
अगर वे एक दिन के लिए भी ना हो तो हमारा चैन से रहना कठिन हो जाए। इसके अलावा आप एक शून्य नौ आठ यानी दस नौ आठ नंबर पर फ़ोन करके भी सहायता मांग सकते हो। यह नंबर ख़ास तौर से बच्चों की सहायता करने के लिए रखा गया है। इन नंबर पर फ़ोन करने पर भी कोई पैसा नहीं लगता। बच्चों, आप अगर किसी परेशानी में हैं तो आप इस नंबर को याद कर लीजिए, दस नौ आठ। आप इस नंबर पर फ़ोन कर सकते हैं और अपनी परेशानी का हल पा सकते हैं। यहाँ पर बच्चों हमारा ये पाठ खत्म होता है। पाठ को पढ़ने के बाद में चलिए अब इसके प्रश्नोत्तर कर लेते हैं। प्रश्न नंबर एक, कोई मुसीबत हो तो आप क्या करेंगे? उत्तर है, कोई मुसीबत हो तो हम पुलिस को एक शून्य शून्य यानी सौ नंबर पर फ़ोन करेंगे। प्रश्न नंबर दो देखिए, आपका स्कूल कौन सी संस्था चलाती है? उत्तर है, हमारा स्कूल उत्तरी दिल्ली नगर निगम संस्था चलाती है। अगर आपका विद्यालय पूर्वी दिल्ली नगर निगम चलाता है तो आप लिखेंगे पूर्वी दिल्ली नगर निगम, और अगर दक्षिणी दिल्ली नगर निगम चलाता है तो आप लिखेंगे दक्षिणी दिल्ली नगर निगम। प्रश्न नंबर तीन देखिए, अपने घर और स्कूल के आसपास ध्यान दीजिए, ऐसे कौन-कौन से काम हैं जो सरकार ने करवाए हैं? उत्तर है, हमारे घर और स्कूल के आसपास सरकार ने अस्पताल, स्कूल, सड़कें, पार्क और पुल बनवा रखे हैं। प्रश्न नंबर चार, पता कीजिए कि आपके घर में कौन-कौन वोट देते हैं। मेरे घर में मेरे पापा और मम्मी वोट देते हैं। बच्चों, अगर आपके घर में आपके पापा और मम्मी के अलावा कोई और भी वोट देता है तो आप उसका नाम भी यहाँ पर लिखेंगे।